Hey guys, welcome back to my YouTube channel. और आज वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि smartphone लेने से पहले आपको किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। अगर आप एक नया smartphone लेने जा रहे हैं अपने लिए तो आपको कौन कौन सी बातें को ध्यान रखना चाहिए और किन चीज़ों पर गौर करना चाहिए smartphone लेते समय। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा और वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ Share भी करिएगा और चैनल पर नए तो प्लीज़ चैनल को Subscribe भी करिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आइए जानते हैं कि smartphone खरीदने से पहले आपको किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। smartphone के ढेर सारे ऑप्शन देखकर आप भी कंफ्यूज हो जाया करते होंगे कि कौन सा smartphone लेना बेहतर होगा। ऐसे में हर दिन मार्केट में आने वाले इन नए नए मॉडल्स के बीच में से अपने ज़रूरत के अनुसार एकदम सही smartphone खरीदने के लिए आपको भी थोड़ी स्मार्टनेस बरतने की ज़रूरत है। फ़ोन खरीदने में जल्दबाजी करने की बजाय अच्छे से अपने बजट में आने वाले smartphone के ऑप्शन पर गौर करिए और उनमें किन चीज़ों को ध्यान रखना ज़रूरी होता है ये हम आपको अभी बताते हैं। smartphone खरीदने से पहले इन बातों का रखें ध्यान। अपनी ज़रूरत को पहचानें। आप अपने लिए एक अच्छा smartphone तब तक नहीं खरीद पाएंगे जब तक आपको फ़ोन से जुड़ी अपनी ज़रूरतों का पता ना हो। किसी के प्रभाव में आकर फ़ोन लेने की भूल बिल्कुल ना करें, क्योंकि फ़ोन के इस्तेमाल के तरीके अपने अलग अलग होते हैं और फ़ोन खरीदने के लिए सबका बजट भी अलग अलग होता है। इसके अलावा बड़ी स्क्रीन में दिखावे में आने की बजाय फ़ोन से जुड़ी सभी अहम चीज़ों पर भी गौर किया करें। दूसरा, बजट। smartphone और बजट एक दूसरे से इस तरह जुड़े हुए हैं कि जितना ज़्यादा बजट होगा उतना ही ज़्यादा फीचर वाला फ़ोन आपको मिल जाएगा। एक सामान्य और अच्छा smartphone दस हज़ार की कीमत तक आ जाता है, लेकिन इससे ज़्यादा फीचर्स के लिए आपको बजट को बढ़ाते जाना होगा। तीसरा है ब्रांड। smartphone खरीदते समय उसके ब्रांड का सही चुनाव ज़रूरी है, क्योंकि अगर नामी ब्रांड है तो उसके साथ सॉफ्टवेयर अपडेट और कस्टमर Support सर्विस का भरोसा रहता है। इसके अलावा इन ब्रांड्स के फ़ोन मार्केट में आसानी से मिल भी जाते हैं। आज मार्केट में बहुत सी बेहतरीन कंपनियां मौजूद हैं। ऐसे में ब्रांड का चुनाव के समय उस ब्रांड के पुराने यूज़र्स का फीडबैक भी आपकी काफ़ी मदद कर सकता है और ये पता करना भी ज़रूरी है कि उस ब्रांड का कस्टमर केयर सेंटर आपके शहर में मौजूद है या नहीं। चौथा, ऑपरेटिंग सिस्टम। भारत में एंड्रॉयड प्लेटफॉर्म काफ़ी सफल है और ओपन सोर्स नेचर होने के कारण कई मोबाइल ब्रांड इसी ऑपरेटिंग सिस्टम पर फ़ोन बना रहे हैं। आईओएस बेस्ड आईफोन की कीमत ज़्यादा होने के कारण हर कोई उसे खरीद नहीं पाता है, जबकि एंड्रॉयड बेस्ड smartphone हर प्राइस सेगमेंट में मिल जाता है। इसके अलावा आप माइक्रोसॉफ्ट का विंडोज़ फ़ोन भी ले सकते हैं। इसके साथ साथ ये भी जान लें कि आपकी पसंद के फ़ोन में ऑपरेटिंग सिस्टम का वर्जन क्या है। लेकिन आजकल माइक्रोसॉफ्ट के जो विंडोज़ फ़ोन होते हैं वो बहुत कम ही देखने को मिलते हैं, वो ज़्यादा चलन में नहीं है, इसलिए मैं आपको प्रेफर नहीं करूँगा वो। पांचवा, प्रोसेसर और रैम। smartphone की स्पीड और उसके मल्टीटास्किंग होने का लेवल उस फ़ोन के प्रोसेसर और रैम पर निर्भर करता है। एंड्रॉयड फ़ोन के प्रोसेसर में जितना ज़्यादा कोर होते हैं उसकी परफॉर्मेंस उतनी ही बढ़िया होने की संभावना होती है। मल्टी कोर प्रोसेसर होने की स्थिति में आपके फ़ोन में बहुत से फंक्शंस को एक साथ काम लेने में आसान हो जाता है। मार्केट में स्नैपड्रैगन, एनवीडिया, क्वालकॉम, इंटेल और मीडियाटेक जैसे कई प्रोसेसर उपलब्ध हैं। कोर ज़्यादा होने के अलावा रैम भी पर्याप्त होनी चाहिए, क्योंकि फ़ोन की परफॉर्मेंस बहुत हद तक रैम पर भी निर्भर करती है। फ़ोन में कम से कम एक जी बी रैम तो होना ही चाहिए। छठा है स्क्रीन। स्क्रीन का चुनाव पूरी तरह से आपकी पसंद और ज़रूरत पर निर्भर करता है। अगर आपको छोटी स्क्रीन पसंद है तो चार से पाँच इंच का डिस्प्ले पर्याप्त है, लेकिन अगर आप बड़ी डिस्प्ले चाहते हैं तो इसके भी बहुत सारे विकल्प मार्केट में मौजूद हैं।
डिस्प्ले के अलावा फ़ोन का रेजोल्यूशन भी बढ़िया होना चाहिए, क्योंकि इसी से फ़ोन की स्क्रीन पर दिखने वाली इमेज की क्वालिटी निर्धारित होती है। ऐसे में अगर आप 4.5 या 5 इंच के डिस्प्ले वाला smartphone ले रहे हैं तो इसका रेजोल्यूशन कम से कम 720 पिक्सल होना ही चाहिए, क्योंकि जितना ज़्यादा रेजोल्यूशन उतनी बेहतर इमेज। लेकिन ये भी जानना ज़रूरी है कि ज़्यादा रेजोल्यूशन वाली स्क्रीन में बैटरी की खपत ज़्यादा होती है। सातवां है बैटरी। smartphone की बैटरी बेहद ज़रूरी प्रॉपर्टी होती है। आजकल फ़ोन रिमूवेबल और नॉन रिमूवेबल बैटरी के साथ आते हैं और जितनी बड़ी बैटरी होती है, smartphone की रनिंग टाइम बढ़ने की उम्मीद भी उतनी ही ज़्यादा हो जाती है। लेकिन बैटरी साइज़ बढ़ने से smartphone का वज़न भी बढ़ जाता है। फ़ोन खरीदने से पहले उसके स्टैंड बाय टाइम और टॉक टाइम के बारे में भी जान लेना चाहिए। आठवां है कैमरा। आजकल smartphone खरीदने के पीछे अधिकतर लोगों का मकसद एक बढ़िया कैमरा लेना होता है। ऐसे में आपको resolution, rear camera, front camera, LED flash, auto focus और वीडियो रिकॉर्डिंग के बारे में जान लेना चाहिए। फोटोग्राफी के लिए कम से कम पाँच मेगापिक्सल का रियर कैमरा तो होना ही चाहिए और अच्छी सेल्फी कैमरे के लिए कम से कम पाँच मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा होना चाहिए। लेकिन सिर्फ इतना जान लेना ही आपको कैमरे के बारे में पूरी जानकारी नहीं मिल जाएगी, बल्कि आपको कैमरे के परफॉर्मेंस से जुड़े रिव्यू भी पढ़ने चाहिए। तो अब आप जान चुके हैं कि किस स्मार्टनेस का इस्तेमाल करके एक बेहतरीन smartphone खरीदा जा सकता है। इसलिए आप जब भी smartphone खरीदने जाएं तो इन बातों को ज़रूर ध्यान रखें ताकि smartphone खरीदने का आपका निर्णय एकदम सही निकले। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और आपके लिए यूज़फुल भी होगी। और अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ Share भी करिएगा और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को Subscribe भी करिएगा। तो चलिए मिलते हैं कैसे नई मज़ेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।
Cause we be on a tough love.